Welcome back to FILMI POINT. दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। वैसे तो दोस्तों जून के महीने में काफ़ी सारी फिल्में रिलीज़ हो रही हैं, बट आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे पंद्रह एंटिसिपेटेड फिल्मों के बारे में जो आपको थिएटर में देखने को मिलने वाली हैं। लिस्ट को पूरी तरह जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना पूरी जानकारी के लिए। और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को कर लो सब्सक्राइब। चलिए दोस्तों जानते हैं जून के महीने में कौन कौन सी फिल्में देखने को मिलेंगी। पहली फिल्म है कल्कि अट्ठाईस अंठानवे एडी, जो कि एक multi star action science fiction thriller film होने वाली है, जिसकी लीड में आपको प्रभास, अमिताभ बच्चन, दीपिका पादुकोण, दुलकर सलमान, दिशा पटानी, कमल हसन, राणा दग्गुबाती जैसे कलाकार देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों इस फिल्म का बजट 600 करोड़ के आसपास बताया जा रहा है और इस फिल्म को पहले मई के महीने में रिलीज़ किया जाने वाला था, बट पोस्टपोन कर दिया। अब ये फिल्म 27 जून को पैन इंडिया रिलीज़ की जाएगी।
What is Project K?
Second film है चंदू चैंपियन कार्तिक स्टारर। ये एक Hindi language biopic sports drama film होने वाली है। फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं कबीर खान और फिल्म में कार्तिक आर्यन के अलावा कैटरीना कैफ देखने को मिल जाएंगी। और फिल्म की कहानी बेस्ड होने वाली है first Indian Paralympic gold medalist Murlikant Petkar की लाइफ के ऊपर। और दोस्तों इसे 14 जून को थिएटर में रिलीज़ किया जाएगा। नंबर तीन पर है बैड बॉय राइड और डाइड, जो कि एक American action comedy drama film होने वाली है, जिसकी लीड में आपको विल स्मिथ देखने को मिल जाएंगे। और ये फिल्म सिक्वल है 2020 में रिलीज हुई फिल्म बैड बॉयज़ की। और इस फिल्म को 7 जून को हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु लैंग्वेज में थिएटर में रिलीज़ किया जाएगा।
Bad Boys, Ride or Die.
Number चार पर है हमारे बारह, जो कि एक Hindi language social drama film है, जिसकी लीड में आपको अन्नू कपूर, राहुल बग्गा, मनोज जोशी जैसे कलाकार देखने को मिल जाएंगे। और फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं कमल चंद्र। और दोस्तों फिल्म का पुराना नाम था हम दो हमारे बारह। और फिल्म में एक मुस्लिम परिवार को फोकस कर बढ़ती जनसंख्या की समस्या को इस फिल्म में दिखाया जाएगा। और इस फिल्म को 7 जून को थिएटर्स में रिलीज़ किया जाएगा। नंबर छः पर है इमरजेंसी, जो कि एक Hindi language biopic historical drama film होने वाली है, जिसे डायरेक्ट कर रही हैं कंगना रनावत। और दोस्तों ये एक मल्टी स्टारर फिल्म है, जिसकी लीड में आपको कंगना रनावत, अनुपम खेर, श्रेयस तलपड़े, भूमिका चावला, कौशिक सतीश जैसे कलाकार देखने को मिल जाएंगे। और फिल्म की कहानी होने वाली है 1975 से लेकर 1977 के वो इमरजेंसी दौर की जो इंदिरा गांधी द्वारा पूरे देश में लगाया गया था, उस समय क्या-क्या दिक्कतें आई थी वही सब इस फिल्म में दिखाया जाएगा। और दोस्तों इंदिरा गांधी की भूमिका निभाती नजर आने वाली है कंगना रनावत। और इस फिल्म को 14 जून को रिलीज़ के लिए प्लान किया गया है।
India is Indira.
And Indira is India.
Number सात पे है जट एंड जूलियट थ्री, जो कि एक Punjabi language comedy drama film होने वाली है और ये फिल्म सिक्वल है जट एंड जूलियट की, जिसमें आपको दिलजीत दोसांझ देखने को मिल गए थे और एक बार फिर से दिलजीत दोसांझ और नीरू बाजवा जट एंड जूलियट थ्री में नज़र आने वाले हैं और फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं जगदीप सिद्धू और इस फिल्म को 28 जून को वर्ल्ड वाइड थिएटर में रिलीज़ किया जाएगा। नंबर आठ पे है बेबी जॉन, जो कि एक Hindi language action thriller drama film होने वाली है। फिल्म की लीड में आपको वरुण धवन, वामिका गब्बी, कीर्ति सुरेश, सान्या मल्होत्रा और राजपाल यादव देखने को मिल जाएंगे और ये फिल्म रीमेक है तमिल फिल्म तेहरी की और फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं एल टी और इस फिल्म को पहले 31 मई को रिलीज़ किया जाना था बट पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। अब ये फिल्म आपको जून के महीने में देखने को मिल जाएगी। नंबर नौ पर है डबल आई स्मार्ट, जो कि Telugu language action thriller film होने वाली है, जिसकी लीड में आपको राम पोथीनैनी देखने को मिल जाएंगे। फिल्म में राम पोथीनैनी के अलावा संजय बाबा देखने को मिल जाएंगे। संजय बाबा इस फिल्म में आपको विलन की भूमिका निभाते हुए नजर आने वाले हैं और फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं पूरी जगन्नाथन और ये फिल्म रीमेक है स्मार्ट आई शंकर, जो 2019 में रिलीज हुई थी और डबल आई स्मार्ट फिल्म को 14 जून को पैन इंडिया रिलीज के लिए प्लान किया जा रहा है। नंबर 10 पर है कोकी, जो कि एक Hindi language true event based drama film होने वाली है, जिसकी लीड में आपको कोकी, राजेश तेलंग, धनंजय मिश्रा, रितु शिवपुरी देखने को मिल जाएंगी और फिल्म की कहानी दिखाई जाएगी एक 16 साल की लड़की की, जिसका नाम था कोकीज और दोस्तों इसका गैंग रेप किया जाता है और उसे क्या-क्या दिक्कतें आती हैं और उसे जस्टिस मिलता है या नहीं, ये सब दिखाया जाएगा इस फिल्म में। और ये एक सच्ची घटना है और इस फिल्म को 28 जून को थिएटर्स में रिलीज़ किया जाएगा। नंबर 11 पर है इश्क विश्क रिबॉर्न, जो कि एक Hindi language romantic drama film होने वाली है, जिसकी लीड में आपको रोहित पश्मीना, रोशन जबरान खान देखने को मिल जाएंगे और इस फिल्म को 28 जून को थिएटर्स में रिलीज़ किया जाएगा। तो दोस्तों ये थी जून के महीने में आने वाली फिल्में। आपको इनमें से किन किन फिल्मों का सबसे ज़्यादा इंतजार है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को करिए लाइक ज़्यादा से ज़्यादा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। हम लोग मिलते हैं सेकंड लिस्ट के साथ जो जून के महीने में आने वाली फिल्मों की होगी, उसके लिए आप हमारे चैनल को कर लो सब्सक्राइब। चलिए दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.